Hi guys, welcome to my channel. तो आज मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगी शैम्पू करने का सही तरीका क्या है जिससे आपके हेयर फॉल ना हो। तो मैं केश किंग जो शैम्पू होता है उससे आपको अपना hairwash करके दिखाऊं। तो इस तरह से मैंने जितना आपको शैम्पू चाहिए वो आपको कप का जैसे पानी लेना है, उसमें आपको अच्छे से फ्रॉथ बनानी है, यानी कि झाग बनाना है। और अगर आप चाहें तो अगर आपको फ्रॉथ कम लगे तो आप इस तरह से भी थोड़ा सा हैंड्स पे रब करके आप अपने hair पे लगा सकते हैं, बट आपको कोशिश करनी है कि आप फ्रॉथ बना के ही अपने हेड पे लगाएं। डायरेक्ट कभी भी आपको शैम्पू अपने सिर पे, अपने स्कैल्प पे, hair पे कभी नहीं डालना है, क्योंकि ये हेयर फॉल होती है अगर आप इस तरह से डालेंगे। और इस तरह से फिर जो झाग बनाई मैंने शैम्पू की, अब इसको मैं अपने हेड पे डालूंगी और अच्छे से रिंस करूंगी। मैंने इसके लिए जो पानी यूज़ किया है गर्म पानी में घोला है। गर्म पानी से ही मैं Head Wash कर रही हूँ, क्योंकि उससे क्या, गर्म पानी मतलब निग्गा पानी जो आप सह सकें। तो जिस ज-, तो उससे क्या होता है कि आपके जो hair के क्यूटिकल्स हैं वो खुल जाते हैं और सारी डर्ट निकल जाती है। न्यूट्रिशन भी शैम्पू का अच्छे से आपके जो hair है उसमें चला जाता है। और उसके बाद आपको इस तरह से लाइटली और सॉफ्टली आपको मसाज करनी है। लेंथ पे भी आपको करनी है मसाज और स्कैल्प पे तो करनी है ही, रिंस अच्छे से करना है आपको। इस शैम्पू का बता दूं, बहुत अच्छा आयुर्वेदिक शैम्पू है, एलोवेरा बेस्ड है और इक्कीस हर्ब्स हैं इसमें। और हेयर फॉल जिनके बहुत हो रही हो उनको ये ज़रूर यूज़ करना चाहिए क्योंकि केमिकल फ्री है। दूसरी बात इसमें जो है वो ये है कि जिन लोगों के डैंड्रफ है उनको भी ये शैम्पू ज़रूर यूज़ करना चाहिए, काफ़ी उनको फ़ायदा होता है इससे। और, अ, जो hair है वो भी काफ़ी स्ट्रॉन्ग होते हैं, हेल्दी होते हैं। अब जब बीच भी मैं जैसे झाग बनाने के लिए मैं पानी डाल रही हूँ, जब आपका शैम्पू आप कर लें अच्छे से, एक मिनट आपको प्रॉपरली करना है इससे, उसके बाद आप कोल्ड वाटर से आप वॉश कर लें, यानी कि नॉर्मल टैप वाटर से। उससे क्या होता है, जो क्यूटिकल्स होते हैं वो वापस बंद हो जाते हैं। और ये फिफ्टी फाइव रुपीज़ की बॉटल मेरे को मिली थी, मैंने लोकल शॉप से ही ली थी। इसमें कंटेंट्स हैं फिफ्टी मिलीलीटर। आप छोटी पैकिंग से ही ट्राई करें और फिर उसके बाद आप बड़ी पैकिंग्स ख़रीद सकते हैं। तो ये बहुत अच्छा शैम्पू है क्योंकि इसमें एलोवेरा है जो बा-, बालों के लिए एक वरदान सॉर्ट है। इसके बाद आप नॉर्मल टैप, टैप वाटर से जब आप वॉश कर लेंगे उसके बाद आप कंडीशनर लगाएंगे। कंडीशनर, अ, का एक पूरा वीडियो मैं आपके साथ आगे जाके शेयर करूंगी कैसे आपको लगाना है। तो इस तरह से हम ये hairwash करेंगे इस शैम्पू से।
तो फ्रेंड्स, इस शैम्पू से वॉश करने के बाद मेरे बाल आप देख सकते हैं कितने सॉफ्ट, कितने स्मूथ, कितने सिल्की हो गए हैं। तो ये शैम्पू मैं ज़रूर यूज़ करती हूँ क्योंकि मेरे डैमेज्ड बाल भी हैं, तो मुझे केमिकल फ्री शैम्पू चाहिए होता है और इसकी फ्रेगरेंस भी काफ़ी माइल्ड है, तो मुझे ये सूट कर जाता है शैम्पू। तो आप भी ज़रूर ये यूज़ करें और इससे आपके जो बाल हैं स्ट्रॉन्ग भी होंगे और उनकी लेंथ भी बढ़ेगी। मेरे साथ अपना ये पर्सनल एक्सपीरियंस है, तो आप ये शैम्पू यूज़ करें और मुझे इसका रिज़ल्ट ज़रूर बताएं। और एक बात और फ्रेंड्स, अगर आप इसका ऑयल जो होता है केश किंग ऑयल, वो आप साथ में यूज़ करेंगे तो इसका बेनिफिट आपको बहुत जल्दी मिलेगा। तो अगर आप उसका रिव्यू भी चाहते हैं आप नीचे कमेंट करके मुझे बता सकते हैं, मैं आपके साथ वो भी शेयर करूँगी। तो चलिए अब आपसे मिलती हूँ मैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye.